हिंद दोस्तों, तो आज हम CrypTOCURRENCY के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसा कि आपने अभी हाल ही में न्यूज़ में देखा होगा कि इंडिया मतलब गवर्नमेंट अपनी CrypTOCURRENCY लॉन्च करने वाला है। तो आज हम देखेंगे कि CrypTOCURRENCY क्या होता है, इसके क्या डायमेंशंस हैं और कुछ टर्मिनोलॉजी भी डिस्कस करेंगे CrypTOCURRENCY के बारे में। जैसे कि इसमें डिसेंट्रलाइजेशन होता है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, तो क्या कहलाती हैं ये चीज़ें, और साथ ही साथ में इंडिया के पर्सपेक्टिव से ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या इसके प्रॉस हैं, क्या कॉन्स हैं, और साथ ही साथ चैलेंजेस क्या हैं अगर हम CrypTOCURRENCY को एडॉप्ट करते हैं, और क्या हमारे लिए फ्रेंडली साबित होगी जिस प्रकार आज हम अपना पैसा यूज़ करते हैं। तो डायमेंशंस अपने कुछ इस टाइप से रहेंगे दोस्तों। सबसे पहले अपन डिस्कस करेंगे जनरल इंट्रोडक्शन, उसके बाद गवर्नमेंट का इस पर क्या व्यू है, और इसके बाद स्टेटस क्या है दुनिया में और साथ ही साथ इंडिया में इसको लेके, और इसके बाद अपन प्रोस एंड कॉन डिस्कस करेंगे और कुछ ऑब्जेक्टिव देखेंगे। अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये फ्रिक्वेंटली आपसे पूछे जा सकते हैं। अगर आप जनरल पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको ये वाला पोर्शन कवर करने की। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले जनरल इंट्रोडक्शन से शुरू करेंगे अपन। तो क्रिप्टो, सबसे पहले अपन डिवाइड करेंगे क्रिप्टो और करेंसी को। तो ये दो टर्मिनोलॉजी से मिलके बनी रहती है, क्रिप्टो प्लस करेंसी। तो क्रिप्टो का मतलब होता है दोस्तों हिडन या सीक्रेट, जो कि देखा ना जा सके या फिजिकल फॉर्म में ना हो। और उसके बाद करेंसी आप जानते ही हैं कि जैसे रुपया हो गया या जो आप कॉइन्स यूज़ करते हैं उसको करेंसी बोला जाता है। कुछ और नाम भी है इसके, जैसे कि वर्चुअल करेंसी भी बोला जाता है, इलेक्ट्रिक करेंसी भी बोला जाता है और डिजिटल करेंसी भी इसको बोला जाता है। और इसके क्रिएटर माना जाता है कि सतोशी नाकामोटो हैं, जिन्होंने 2009 में CrypTOCURRENCY बनाई हुई थी। अगला फैक्ट है दोस्तों कि यह फर्स्ट डिसेंट्रलाइज्ड CrypTOCURRENCY कौन सी है, तो उसका नाम है bitcoin. तो आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि डिसेंट्रलाइज का मतलब होता क्या है। तो दोस्तों जैसे कि आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो डिसेंट्रलाइजेशन के बेसिस पे काम करती है, मतलब कंट्रोल करना उस चीज़ को पूरी तरीके से, डिसेंट्रलाइजेशन। तो बेसिकली इसका मतलब होता है कंट्रोल और प्रॉपर डिसीजन मेकिंग और फुली डेवलप्ड। तो ऐसी CrypTOCURRENCY है फ़िलहाल हमारे पास bitcoin, और काफ़ी दूसरी भी CrypTOCURRENCY है दोस्तों, जैसे कि चाइना की कुछ क्रिप्टो करेंसीज हैं। इसके बाद यह किस बेसिस पे काम करती है, तो यह ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करती है। तो ब्लॉकचेन का मतलब होता है दोस्तों, कुछ ब्लॉक्स रहते हैं इस टाइप के जो कि डिजिटली कनेक्ट रहते हैं और इसमें इंफॉर्मेशन ब्लॉक के फॉर्म में नाम, जिसको भेजना है सेंडर का नाम रहेगा, इंफॉर्मेशन रहेगी, रिसीवर की इंफॉर्मेशन रहेगी, उसका नाम रहेगा और साथ ही साथ नंबर ऑफ बिटकॉइंस भी रहेंगे दोस्तों। तो आगे देखते हैं कि अगर इंडिया के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो अभी इसका स्टेटस इलीगल है। Now we will move on on the another, another part. तो we will discuss the background of the cryptocurrency और the currency in India. तो बेसिकली आपको पता है कि जब आप एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ते हैं तो उसमें हड़प्पा सिविलाइजेशन आता है। तो उस टाइम पे करेंसी जो यूज़ होती थी वो होती थी वाटर सिस्टम पे। तो वाटर सिस्टम का मतलब होता है कि चीज़ों और चीज़ों के फॉर्म में ट्रांजैक्शंस होते थे। सपोज़ कि ये ए, ए है और एक बी है पर्सन, और इनके पास राइस है और इनके पास वीट है, तो अगर इनको वीट की ज़रूरत है तो वो इनसे दे देंगे, उसी क्वांटिटी में वो राइस इन्हें दे देंगे। तो कॉइन्स की वैल्यू कुछ नहीं रहती थी, बस इसी टाइप से ट्रांजैक्शन होता था, इसी को वाटर सिस्टम बोला जाता था। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो वैदिक पीरियड में, जो कि हड़प्पा सिविलाइजेशन के बाद का नेक्स्ट पीरियड है, उसमें प्रीशियस मेटल कॉइन्स यूज़ हुए, जो कि गोल्ड और सिल्वर के कॉइन थे। आप जानते होंगे, आपने देखा होगा मूवीज़ में या फिर बुक्स में भी पढ़ा होगा। आगे देखते हैं कॉमन मेटल कॉइन यूज़ हुए, जो कि कॉपर और मिक्स्ड कॉइन थे। उसके बाद करेंसी जो थी रिसीट सिस्टम के नाम से जाना जाता था कि एक नोट रहेगा, उस पर कुछ वैल्यू रखी रहे, लिखी रहेगी, जिसके थ्रू इसकी वैल्यू हंड्रेड रुपीज़ डिसाइड हो जाएगी। लेटर ऑन उसके बाद आया है फिएट करेंसी, जो कि अभी प्रेजेंट रूप में आप यूज़ कर रहे हैं, इसको फिएट करेंसी बोली, बोला जाता है इंडिया में, और इसको रेगुलेट आरबीआई के द्वारा किया जाता है। लेटर ऑन कैशलेस ट्रांजैक्शन, जो कि आप यूज़ करते हैं, बखूबी जानते होंगे कि पेटीएम हो गया, फ़ोनपे हो गया या गूगल पे हो गया। और अभी जो एडवांस करेंसी बोल सकते हैं या फिर फ्यूचर करेंसी, वो है CrypTOCURRENCY, जो कि आने वाले सालों में हो सकता है अगर इसको अच्छे से रेगुलेट किया गया तो आप और हम भी यूज़ करते हुए नज़र आएंगे। आगे देखते हैं इसके कुछ लाभ और हानियाँ। तो इसके लाभ क्या हो सकते हैं कि यह फाइनेंशियल फ्रॉड कम कर सकता है। दोस्तों आप जानते हैं कि बहुत सारे फ्रॉड कॉल्स आते हैं बैंक्स की तरफ से, जो कि डिजिटल लिटरेसी नहीं होती है जिन लोगों में, तो वो लोग इस फ्रॉड में काफ़ी आसानी से फंस जाते हैं। ये करप्शन भी रिड्यूस करेगा क्योंकि हर एक चीज़ का डिजिटल रिकॉर्ड रहेगा हमारे पास में, तो बेशक क्या है करप्शन भी कम करेगा। और ट्रांजैक्शन जो होंगे, आप जानते हैं कि जब आप एक बैंक से दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र करते हैं तो आपको बैंक फ़ीस देनी पड़ती है, तो बैंक फ़ीस के होने के कम होने के साथ साथ ये आपको इमीडिएट ट्रांजैक्शंस भी देगा, जो कि नेटवर्क के बेसिस पे चलेगा और जल्दी ट्रांजैक्शंस होने लगेंगे। आगे देखते हैं, यह एंटरप्रेन्योरशिप भी इन्हेंस करेगा, क्योंकि आप बेशक जैसे ही नई टेक्नोलॉजी आएगी तो वहाँ पे लोगों का इंटरेस्ट जाएगा और उन्हें जॉब भी दी जाएगी। और इसके बाद फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो कि एफडीआई के नाम से जाना जाता है, यह भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट होगा अगर हमारे इंडिया में चालू होता है या फिर लीगलाइज किया जाता है। आगे टेक्नोलॉजी एनहेंसमेंट भी होगा। इसके बाद देखते हैं अपन इसकी कुछ हानियाँ, जैसे डीरेगुलेशन। तो CrypTOCURRENCY का वर्तमान रूप अगर चालू नहीं हुई है तो इसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि इसको रेगुलेट करने वाली अथॉरिटी कोई भी नहीं है दोस्तों अभी। तो सरकार इसके लिए कोशिश कर रही है कि हो सकता है 2023 के इनिशियल फेज में ज़रूर कोई या फिर आरबीआई के द्वारा रेगुलेट की जा सके। और other hacking, spooling payment gateways, तो ये अदर इसके कुछ चैलेंजेस हैं जो कि इसकी हानियाँ भी हैं। जैसे कि आप देखते हैं कि इंडिया में फाइनेंशियल लिटरेसी की काफ़ी कमी है और अभी जो बेसिक ट्रांजैक्शंस होते हैं जैसे कि डिजिटल ट्रांजैक्शन बोला जाता है गूगल पे पे के द्वारा, फ़ोन पे के द्वारा, तो इन्हीं में हैकिंग की जाती है। तो अगर अपन इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी एडॉप्ट करेंगे तो बेशक ही हैकिंग के चांसेस भी बढ़ सकते हैं। और दूसरा इशू इसका है स्पीड और अनस्टेबिलिटी, कि जो वेरिएशन है, जैसे आप सौ रुपये हैं आपके पास, तो उस पर आपने देखा होगा कि आरबीआई के द्वारा लिखा रहता है कि मैं गारंटी देता हूँ कि यह सौ रुपये की वैल्यू सौ रुपये के हिसाब से ही होगी और आपको जो प्रोडक्ट दिया जाएगा वो सौ रुपये का बिल्कुल दिया जाएगा। लेकिन इसमें अनस्टेबिलिटी है क्योंकि कोई भी रेगुलेट करने वाली अथॉरिटी नहीं है। तो सबसे बड़ा मेजर जो इशू है वो है डीरेगुलेशन। आगे जाते हैं, देखते हैं कि CrypTOCURRENCY का इंडिया में कहाँ से इनिशियल फेज स्टार्ट हुआ। तो सबसे पहले दो हज़ार सत्रह अठारह, दो हज़ार सोलह सत्रह में दोस्तों CrypTOCURRENCY पीक पे था। दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार नौ में सॉरी माफ़ कीजिएगा, इसकी स्टार्टिंग हुई और 2016-17 में इंडिया में काफ़ी पॉपुलर हुई। लेकिन जैसे ही लोगों ने इसमें इंटरेस्ट दिखाया, 2018 में इसमें क्रैश आ चुका था, मतलब पूरी तरीके से ये डाउन हो चुकी थी। इसके बाद देखते हैं आरबीआई के द्वारा एक स्टेप लिया गया कि इसको बैन करने का, कि अगर इसका रेगुलेशन नहीं है तो लोगों के लिए एक फ्रॉड की तरह साबित होगा, तो इसको बैन कर दिया गया। आगे जाके एक एसोसिएशन था जो कि internet internet and mobile association of India ने एक पिटीशन दायर की कोर्ट में जाके, तो कोर्ट ने 2020 में यह डिसीजन दिया कि आरबीआई ने जो सर्कुलर जारी किया था CrypTOCURRENCY को बैन करने वाला, इसको हटा दिया जाए, क्योंकि यह एक फंडामेंटल राइट भी है आर्टिकल 19 के अंदर में, अगर आप जाके देखेंगे तो। इसके बाद गवर्नमेंट अभी प्लान कर रही है तो प्रेजेंट टाइम पे अगर गवर्नमेंट का ये स्टेटस पूछा जाए कि वह खुद की CrypTOCURRENCY लॉन्च करेगी 2023 के इनिशियल फेज़ में, है ना। आगे देखते हैं, एक यहाँ पे फैक्ट दिया हुआ है कि CrypTOCURRENCY की इंडिया में वर्तमान साइज अगर प्रेजेंट में पूछे तो कितनों का CrypTOCURRENCY एसेट्स हैं, तो लगभग पैंतालीस हज़ार करोड़, तो ये काफ़ी ज़्यादा होता है और रेगुलेशन अभी इस पर कोई नहीं है, इसलिए सरकार प्लान कर रही है कि वह आगे जाके खुद रेगुलेट इस चीज़ को करे। आगे देखते हैं कुछ चैलेंजेस इंडिया में क्या हो सकते हैं। तो दोस्तों मेजर चैलेंजेस दो हैं, एक है डिजिटल डिवाइड और दूसरा चैलेंज है डिजिटल लिटरेसी। तो आपको दोनों टाइम में बहुत अच्छे से समझा देना चाहता हूँ कि क्या होते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे डिजिटल डिवाइड की। तो डिजिटल डिवाइड जैसे कि आप टर्म से ही समझ में आ रहा हो, एक तरफ वो सेक्शन सोसाइटी का जो काफ़ी अवेयर है डिजिटल टेक्नोलॉजी से, और एक वो सेक्शन जो कि अभी मोबाइल के बारे में ही अच्छे से नहीं जानता है, उन दोनों के बीच के गैप को ही डिजिटल डिवाइड बोला जाता है दोस्तों। तो ये काफ़ी बड़ा चैलेंजेस है। और एक डेटा भी यहाँ पे दिया हुआ है कि रूरल इंडिया में अभी 29% डिजिटल डिवाइड मतलब broadband penetration in rural area is 29% और जो कि नेशनल एवरेज जाता है इसका 51%। और इसके डिसएडवांटेज क्या क्या होंगे जो कि डिजिटल डिवाइड से निकलेंगे। इनकम इनइक्वालिटी, जो टेक्नोलॉजी के बारे में नहीं जानता है वो पीछे रह जाएँगे, लेकिन जो टेक्नोलॉजी के बारे में काफ़ी अच्छे से जानता है वो आगे निकल जाएँगे। तो ये क्रिएट करेगी एक इनइक्वालिटी सोसाइटी में उन सेक्शंस के बीच में जो अभी टेक्नोलॉजी से अवेयर नहीं है। आगे जाते हैं तो देखेंगे कि कैपिटलाइजेशन मतलब पूंजीवाद को भी बढ़ावा देगी। एक सेक्शन सोसाइटी का ऐसा हो जाएगा जो इसका फ़ायदा उठा के काफ़ी अमीर हो जाएगा और पैसे कमा लेगा, और दूसरी तरफ वो गांव के या फिर वो लोग रह जाएंगे जो कि डिजिटल टेक्नोलॉजी से अभी अवेयर नहीं है। आगे देखते हैं कि evil practices like fraud by agent, तो ये अपन देख ही चुके हैं। आगे आगे जाके कि डिजिटल लिटरेसी के बारे में ये दूसरा चैलेंज है जो कि बहुत मेजर चैलेंज सामने आता है कि डिजिटल लिटरेसी मतलब होता क्या है। एक बेसिक नॉलेज, डिजिटल लिटरेसी मतलब होता है कि टेक्नोलॉजी और डिजिटलाइजेशन के बारे में एक बेसिक नॉलेज होना। कब? जब आप उसको एक लाइफ सिचुएशन में यूज़ कर सकें, उस चीज़ को डिजिटल लिटरेसी कहा जाता है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसकी तरफ काफ़ी बढ़ावा दे रही है, कुछ प्रोग्राम्स भी चला रही है, जैसे कि पीएम ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान। यह डिजिटल लिटरेसी को बढ़ावा देने के लिए ही है।
आगे देखते हैं, इसकी कुछ आलोचनाएँ भी हैं, जैसे कि understanding the basic terminology like navigation, functioning और the digital device using internet. तो यह पहला होगा कि डिजिटल जो डिवाइसेस होती हैं उनको नेविगेट करना, उनको यूज़ करना काफ़ी मुश्किल होता है अगर आपको डिजिटल लिटरेसी नहीं आती है तो। दूसरा है यूजिंग ऑफ इंटरनेट। तो बेसिकली अभी देखते हैं अपन गांव में या फिर अपने मम्मी पापा को देखते हैं तो वो केवल फ़ोन से कॉल करना या फिर कॉल उठाना एक बहुत बेसिक नॉलेज ही उन्हें फ़ोन के बारे में रहती है। तो ये भी बहुत बड़ा इसकी आलोचना हो सकती है, क्रिटिसिज्म हो सकता है। Other performing cashless transaction is also the major issue. Friends, हम जाते हैं, जानते हैं कि कैशलेस ट्रांजैक्शन कोरोना के बाद और जब से डिमोनेटाइजेशन हुआ है, दोनों ने कैशलेस ट्रांजैक्शन को काफ़ी बढ़ावा दिया है। और लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आज भी इसका यूज़ करते हुए नहीं जानते हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ी क्रिटिसिज्म होगा इसका। और कुछ और प्रोग्राम गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जाते हैं डिजिटल लिटरेसी को बढ़ावा देने के लिए, जैसे कि नेशनल डिजिटल लिटरेसी मिशन हो गया, डिजिटल साक्षरता अभियान दिशा हो गया, पीएम ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान हो गया। तो ये तीन प्रोग्राम और कुछ और मेजर प्रोग्राम्स हैं जो गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जाते हैं। आगे देखते हैं CrypTOCURRENCY और वर्ल्ड। वर्ल्ड में CrypTOCURRENCY का एट प्रेजेंट क्या स्टेटस है, तो El Salvador is the first country to legalise the bitcoin as a legal tender. मतलब जिस प्रकार रुपया हो गया इंडिया में लीगलाइज्ड है और अपन इसको यूज़ करते हैं, तो एल सल्वाडोर पहली कंट्री है, पहला देश है जिसने इसको लीगलाइज्ड किया हुआ है। And the other country is Cuba जिसने इसको लीगलाइज करके रखा है। और China is a single largest market of the cryptocurrency has considered also the crypto transaction illegal. तो पहले CrypTOCURRENCY को लेके चाइना पॉजिटिव बिहेवियर रखता था, लेकिन जब से एक कंट्रोवर्सी हुई थी एलोन मस्क को लेके, उसके बाद से चाइना ने CrypTOCURRENCY को लीगलाइज करना या फिर इसको इलीगल कर दिया है, क्योंकि वह समझ चुका है इस चीज़ को काफ़ी, लेकिन काफ़ी लेट हो चुका था क्योंकि उसे इस, इसका काफ़ी नुकसान देखना पड़ा, उनकी इकॉनमी काफ़ी डाउन हुई है इस वजह से। तो आगे देखते हैं कुछ क्वेश्चंस और एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, जो कि केवल एग्जाम पर्सपेक्टिव से अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बेशक आपको काफ़ी काम आने वाले हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन है कि which of the following is not the altcoin. तो अल्ट कॉइन वो कहलाते हैं दोस्तों जो कि bitcoin नहीं होते हैं, वो सारे अल्ट कॉइन कहलाते हैं। देखिए यहाँ देखिए, those which are not bitcoin consider as the altcoin. तो अगर ये bitcoin है और ये सारे अदर कॉइन में जैसे इथीरियम हो गया, लिटकॉइन हो गया, कार्डोना हो गया, तो ये सारे जो होंगे वो अल्ट कॉइन के अंडर कंसीडर किए जाएंगे। और bitcoin एक अलग ही डिसेंट्रलाइज्ड CrypTOCURRENCY है। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा कि CrypTOCURRENCY और bitcoin दोनों एक होते हैं, तो नहीं दोस्तों, CrypTOCURRENCY जो है वो एक लार्जर टर्म है, एक ब्रॉडर टर्म है, जिसके अंडर में bitcoin आता है जो कि उसका एक टाइप है। बस दैट्स इनफ। आगे जाते हैं। <coughs> Which process is included in bitcoin mining. तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि bitcoin माइनिंग क्या कहलाती है। बेसिकली एक लैब होती है या फिर आप एक रूम मान लीजिए एक लोकल भाषा में, तो उस लोकल तो उस रूम में या हॉल में या उस लैब में खूब सारे काफ़ी सारे कंप्यूटर्स रखे जाते हैं जिनके थ्रू bitcoin की प्रोग्रामिंग की जाती है और एक bitcoin को बनाया जाता है स्पेशलाइज्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के द्वारा। उन्हीं को अपन bitcoin माइनिंग बोला जाता है। तो अब ये जानते हैं कि इसमें कौन-कौन सी प्रोसेस होती है और कौन सी प्रोसेस नहीं होती है। तो first option is formation, second option is circulation and the third is verified and fourth is transaction. तो ये चारों चीज़ें जो हैं वो इंक्लूड होती हैं bitcoin माइनिंग के अंडर में दोस्तों। आगे चलते हैं। The next question is which of the following is also known as the digital gold. तो बेसिकली CrypTOCURRENCY को ही डिजिटल गोल्ड बोला जाता है। और the next question is what is the meaning of cryptojacking. तो क्रिप्टोजैकिंग का मतलब होता है where crypto criminals secretly use a victim computer power to generate CrypTOCURRENCY. मतलब मैंने आपको बताया कि अगर एक लैब है और वहाँ पे कोई साइबर क्रिमिनल्स जो कि हैकर्स होते हैं वो जाके उस एक कंप्यूटर को यूज़ करते हैं और क्रिप्टो माइनिंग करते हैं वहाँ जाके, तो उसको ही अपन क्रिप्टो जैकिंग बोला जाता है। जैसे कि हाई जैकिंग होता है उसी से मिलता जुलता हुआ टर्म होता है cryptojacking. And the next question is what is the rank of India in global crypto adoption index. तो the answer is India's rank is second. So I think so यहाँ पे ख़त्म होती है हमारी वीडियो। और अगर दोस्तों आपको इसकी पीडीएफ चाहिए हो तो आप हमारा चैनल जो कि टेलीग्राम पे है REFORMER इंस्टीट्यूशन को सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों, और वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा। Thank you so much.